देखिए ये जो MSP की कमिटी बनाई है ये सरासर पंजाब के साथ धक्का है जो राजिय 40-50 फीसदी अन-अन बंडार में देता है जिससे हिंदोस्तान के लोगों का पेट भरता है आप ऐसी कमिटी बनाई है जिसमें आप सब अपने चहतों को डाल दिये चेर्मेन उसे बनाई नीती आयोक का मेंबर जिसने वकालत करी वो सारे पांच लोग जिन्हों ने इसके जो BJP के साथ संबंदे थे उनको किसान ओगनाईजेशन से अपने सारे चेते आप डाल के ना हमारी पंजाब की अग्रिकल्चर युनिवर्सिटी का कोई मेंबर डाला आपने अग्रिकल्च है पंजाब जो सारा पेट भरता है जिन्होंने इल्ना बड़ा आंदोलन लड़ा जिनके साथ सो किसान शहीद हो गए जिन जिन्होंने धरना उठाया ही सिर्व ये क्योंकि आपकी चिठी में एक नंबर का पॉइंट अग्रिकल्चर मनिस्टर ने ये विश्वास दे आया थ किया जाए और मुझे लगता है कोई किसान SKM का कोई मेंबर आएगा नहीं क्योंकि ये बाइस्ट एक कमिटी बनी है और किसानों को एक बार फिर आप धरने में बैठने के आप उनको उस तरफ धकेल रहे हैं जेड़ी देशती सरकार ने इन नवी कमिटी बनाई हैगी MSP बारे मैं समझ ये सरा सर पंजाब देनाल बेनसाफी हैगी 2021 जद किसाना ने तरना चक्या सेगा जेड़ी चिठी क्रिशी मंतरी ने ओना नो दिती सी नंबर एक पॉइंट सेगा कि एक कमिटी बनाऊ जाओगी कि MSP नो के में सुनिशित कीता जाए मतलब legitimate legalize के में कीता जाए लेकिन एस जड़ी होन बारा तरीक नो एस साल चे जड़ी होन इना ने इस महीने कड़ी हैगी एदे विच कोई MSP नो legal करन दा कोई नामों निशान नहीं है ते हैरानी दी गाल कि एस कमिटी विच सारे अपने चैत्या नो जिने एगरिकल्चर बिल बनाए और सेक्रेटरी नो चेर्मेन बनाता नीतिया योग दा मेंबर बनाता जेड़े पंच बंदिया ने पूरी वकालत किती हो ना फार्मर ओगनाईजेशन्स नो पाता तोसी युनिवरस्टी पाती ने जबल पोर ते जमूदी लेकिन पंजाब दी अगरिकल्चर हैगा मैंनों हरानी है कि आम आदमी पार्टी दी सरकार पंजाब जे मुख मंतरी भगवंत मान के में चुप बैठे है थे आके तर ना क्यों नी ला रहे ने कल्ले बैठके प्रेस रिलीज करन दे नाल नहीं ए तुसी साड़िक किसाना नो एक बार फिर अंदोलन करन चे तु सिता करें हो ते बड़ी दुख ते शार्मधी गाले